क्या यीशु का लहू मनुष्य के पापों की क्षमा के लिए बहाया गया? पिछली आयतों में यीशु ने घोषणा की थी कि उसके बारह शिष्यों में से एक उसके साथ विश्वासघात करेगा। यहूदा इस्करियोती के मन में चोर था, इसलिए उसने पूछा, मत्ती छब्बीस पच्चीस। तब उसके पकड़वाने वाले यहूदा ने कहा कि हे रब्बी, क्या वह मैं हूँ? पिछली आयतों में बाकी शिष्यों ने पूछा था, हे गुरु, क्या वह मैं हूँ? तो गुरु का अंग्रेज़ी अनुवाद है लॉर्ड, जिसका अर्थ होता है प्रभु। लेकिन यहूदा ने यीशु को लॉर्ड करके संबोधित नहीं किया, बल्कि रब्बी कहा, मतलब टीचर, क्योंकि वो यीशु को प्रभु मानता ही नहीं था। यीशु ने उसे कहा, तू कह चुका। जब वे खा रहे थे तो यीशु ने रोटी ली और आशीष मांगकर तोड़ी और चेलों को देकर कहा, लो खाओ, यह मेरी देह है, मतलब शरीर है। तो यहाँ पर यीशु ने यहूदा इस्करियोती से जो कहा, तू कह चुका, वो यहूदा तो समझ गया था कि यीशु उसकी मनसा जानता है, लेकिन बाकी शिष्य नहीं समझ पाए थे। इसके तुरंत बाद यहूदा वहाँ से उठकर बाहर चला गया, जैसा यूहन्ना तेरह तीस में लिखा है। अगर बाकी शिष्य समझ जाते कि यीशु यहूदा के विषय में कह रहा है कि यहूदा ही वो विश्वासघाती है, तो संभवतः वे उसे बाहर जाने ही ना देते। फिर यहूदा के जाने के बाद यीशु ने फसह के पर्व में कुछ नया स्थापित किया। जब वे खा रहे थे तो यीशु ने रोटी ली और उसे एक नया अर्थ दिया और कहा, यह मेरी देह है। पर क्या वो वास्तव में यीशु की देह थी? नहीं, वो सिर्फ एक चिन्ह था यीशु की देह का। सत्ताईस। फिर यीशु ने कटोरा लेकर धन्यवाद किया और उन्हें देकर कहा, तुम सब इसमें से पियो, क्योंकि यह वाचा का मेरा वह लहू है जो बहुतों के लिए पापों की क्षमा के निमित्त बहाया जाता है। फिर यीशु ने दाखरस का कटोरा लेकर उसे भी धन्यवाद दिया और उसे भी एक नया अर्थ देते हुए कहा, यह वाचा का मेरा वह लहू है जो बहुतों के लिए पापों की क्षमा के निमित्त बहाया जाता है। अब मुस्लिम विद्वान जाकिर नायक अक्सर कहते रहते हैं कि बाइबल में कहीं नहीं लिखा कि यीशु ने स्वयं कहा हो कि लोगों के पापों की क्षमा के लिए वो अपना लहू बहाएगा। लेकिन इस आयत में तो यीशु ने बिल्कुल साफ शब्दों में यह कहा है कि वो मानव जाति के पापों के बदले अपना बलिदान देगा।
यीशु ने कहा कि यह दाखरस मेरा लहू है। तो क्या दाखरस वास्तव में यीशु का लहू बन गया था? नहीं, वो सिर्फ एक चिन्ह था यीशु के लहू का। लेकिन रोमन कैथोलिक चर्च सिखाता है कि जब प्रभु भोज किया जाता है तो रोटी और दाखरस चमत्कारिक रूप से यीशु की देह और यीशु का लहू बन जाता है, वास्तविक देह और वास्तविक लहू, जो फिर एक मसीह के अंदर चला जाता है जब वो उसे ग्रहण करता है। लेकिन ये गलत शिक्षा है जिससे वे लोगों को झूठी तसल्ली देते रहते हैं कि भाई आपने अब यीशु को ग्रहण कर लिया है, यीशु आपके अंदर आ गया है। देखिए, आप शारीरिक तौर पर यीशु की देह और लहू ग्रहण नहीं कर सकते और ना ही उसका कोई अर्थ बनता है। आप यीशु को सिर्फ आत्मिक तौर पर ही ग्रहण कर सकते हैं उसके वचन के द्वारा, और इसीलिए प्रभु भोज में रोटी और दाखरस मात्र चिन्ह है यीशु की देह और लहू का। अगर आप ये संदेश पूरा देखना चाहते हैं तो आप इसे हमारे website Hindi Bible study dot com पर देख सकते हैं। यह वीडियो हमारे सितंबर के वीडियोस में अपलोड किया हुआ है, तो जिनके पैकेज में भी सितंबर का महीना शामिल है उनको ये वीडियो उनके माय अकाउंट में सितंबर के वीडियोस में मिल जाएगा। अगर आप हमारे वीडियो फोन पर देख रहे हैं तो अच्छी स्पीड के लिए कृपया गूगल क्रोम या मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर इस्तेमाल करें। तो इनको डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर में जाएं और ऊपर गूगल क्रोम टाइप करें, फिर आप गूगल क्रोम ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये एकदम फ्री है। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स टाइप करें, फिर आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये भी एकदम फ्री है। इसके बाद आप गूगल क्रोम ब्राउजर को क्लिक करके उसे खोलें और उसमें Hindi Bible study dot com type करें, मतलब पूरा Hindi Bible study dot com एक साथ बिना किसी गैप के। तब हमारा वेबसाइट गूगल क्रोम में खुल जाएगा और आपके वीडियोस अच्छे से चलेंगे। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर भी क्लिक कर सकते हैं और उसमें भी बिना गैप के Hindi Bible study dot com type कर सकते हैं। उसमें भी हमारे वीडियोस बिल्कुल आराम से चलेंगे। इसके अलावा अगर आप चाहें तो बेहतर स्पीड के लिए आप वीडियो के नीचे बने प्ले बार पर सेटिंग्स का चिन्ह दबाकर 240p, 240p सेलेक्ट कर सकते हैं, जिससे आपका बहुत ही कम डेटा खर्च होगा।
240 सेलेक्ट करने के बाद आप वीडियो के बाहर कहीं भी क्लिक कर दीजिए, फिर वीडियो को पीछे ले जाकर शुरू से देखिए। अगर आप हमारे WEBSITE के विषय में जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो आप YouTube पर हमारा संदेश देख सकते हैं, जिसका शीर्षक है एक विशेष सूचना, हमारी मिनिस्ट्री का अगला चरण, second phase of our ministry. उसका लिंक इस वीडियो के नीचे दिया हुआ है।